Hello, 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 good evening everybody. My name is Shubham Jagdish and welcome back to the channel. So boss, theory of income employment, जिसका बहुत दिनों से आपको इंतजार था कि सर चैप्टर कब खत्म होने वाला है ये मुझे बता दो। तो चैप्टर खत्म होने वाला है आज आपका, एक second, yes there you go. So chapter आज खत्म होने वाला है, तो इसका सिक्स पार्ट मैं लेकर आया हूं जिसके अंदर मैं पूरा चैप्टर जो बचा हुआ पोर्शन है वो कंप्लीट करा दूंगा। तो अगर आपने इसके पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं तो जाकर देख लो, प्लेलिस्ट में ऐड कर दिए हैं और यहां तक के नोट्स भी अपलोड कर दिए हैं अपनी एप्लीकेशन के अंदर, फ्री study material सेक्शन के अंदर। तो तुम्हें करना क्या है, तुम्हें लिंक दे रखी है डिस्क्रिप्शन में, जाकर डाउनलोड करो और फ्री study material सेक्शन के अंदर जाकर यहां तक के सारे चैप्टर्स के नोट्स उठा के पढ़ना शुरू कर सकते हो। चलो भाई आगे बढ़ते हैं और हम Theory Of Income Employment में अब जो बचा हुआ पोर्शन है वो कंप्लीट करने जा रहे हैं। तो सबसे पहली बात, अगर तुमसे कोई पूछे कि फुल एम्प्लॉयमेंट क्या होता है, फुल एम्प्लॉयमेंट का मतलब क्या? कुछ लोग हैं जो काम करना चाह रहे हैं एट एग्जिस्टिंग वेज रेट और उनको काम मिल रहा है, उस सिचुएशन को बोलते हैं फुल एम्प्लॉयमेंट। मैं काम करना चाह रहा हूं, मुझे सैलरी से कोई इशू नहीं है, जिस सैलरी पे काम मिल रहा है मैं उस सैलरी पे काम करना चाहता हूं, इस चीज को बोलते हैं फुल एम्प्लॉयमेंट। लेकिन अंग्रेजी में क्या लिखकर आएंगे ताकि तुम्हारी मैम को खुश किया जा सके, वो ये है, situation when all those persons who are willing to work at prevailing wage rate are getting work and are employed. जो काम करना चाह रहे हैं एट एग्जिस्टिंग वेज रेट और उनको काम मिल रहा है, उस सिचुएशन को बोलते हैं फुल एम्प्लॉयमेंट। अब जैसे एम्प्लॉयमेंट की बात की है तो अनएम्प्लॉयमेंट की भी बात करना जरूरी है। अनएम्प्लॉयमेंट दो कैटेगरी की होती है। पहली वॉलंटरी, मतलब मैं काम नहीं करना चाह रहा हूं, मुझे नौकरी मिल रही है लेकिन मुझे काम नहीं करना है, इसको बोलते हैं अनएम्प्लॉयड बिकॉज ऑफ चॉइस। दूसरा इनवॉलंटरी अनएम्प्लॉयमेंट होता है, मतलब मैं काम करना चाह रहा हूं लेकिन साहब नौकरी ही नहीं मिल रही है मुझको, तो उसे बोलते हैं इनवॉलंटरी अनएम्प्लॉयमेंट। मतलब मैं रेडी हूं काम करने के लिए लेकिन बॉस मुझे काम नहीं मिल रहा है। सो ये यहां पर it is not by choice. तो तुम्हें अनएम्प्लॉयमेंट के बारे में भी समझ में आ गया। अब मेन टॉपिक के ऊपर बढ़ रहे हैं और मेन टॉपिक है हमारा एक्सेस डिमांड। ये एक्सेस डिमांड की डेफिनेशन को पढ़ने से पहले या इसको बेसिक तरह से समझने से पहले इसका डायग्राम समझना बहुत जरूरी है। तो कॉपी पेन उठा लो, मेरे साथ बनाओ डायग्राम एक्सेस डिमांड का, ठीक है। चलो भाई, ये है boss X axis, then we have origin, then we have Y axis. मेरे साथ साथ बनाएंगे, मजा पूरा आएगा। यहां पर है इनकम, चलो भाई लिखते चलो। यहां पर है इनकम, यहां पर है डिजायर्ड एग्रीगेट एक्सपेंडिचर।
Desired aggregate expenditure. बात समझ में आ रही है? फॉर्मेट समझ में आ रहा है? कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। चलो भैया, ये मैंने बनाई है इनकम की line, this is my income, ठीक। अब मैं बनाने जा रहा हूँ एग्रीगेट डिमांड। चलो मेरे साथ साथ प्लॉट करो, this is A D zero. अब जीरो क्यों रखा है इसका मतलब मैं आपको थोड़ी देर बाद बताऊँगा, ठीक है ना। यह है हमारा एग्रीगेट डिमांड, और जहाँ पर कट कर रहा था वो सिचुएशन थी हमारी इक्विलिब्रियम की। मतलब इस सिचुएशन पर डिमांड और सप्लाई बराबर थे, यहाँ पर एग्रीगेट डिमांड, अ, और एग्रीगेट सप्लाई बराबर हो रहे थे, इक्विलिब्रियम की सिचुएशन हुआ कर रही थी ये। इस चीज को बोलते थे हम लोग फुल एम्प्लॉयमेंट की सिचुएशन, मतलब इसको वाई वन रख देते हैं। और इस सिचुएशन को क्या बोलते थे? इस सिचुएशन को बोलते हैं फुल एम्प्लॉयमेंट की सिचुएशन। यहाँ पर डिमांड और सप्लाई बराबर था। अब क्या हो गया, एकदम से लोगों की डिमांड बढ़ने लगी, लोगों की डिमांड बढ़ने लगी और लोगों की डिमांड बढ़कर हो गई है ए डी वन। कहाँ पर पहुँच गई लोगों की डिमांड? ए डी जीरो से बढ़कर हो गई है ए डी वन। तो अब जो इनके बीच में जो ये डिफरेंस आया है, इनके बीच में ये जो गैप आया है, इसी को बोलते हैं एक्सेस डिमांड। मतलब दो डिमांड के बीच में जो गैप है उसको एक्सेस डिमांड बोला जाता है, corresponding to full employment level. जरा इसकी भी मार्किंग कर लेते हैं। ये पॉइंट को बोल देते हैं अपन लोग ए, और इस चीज को बोलते हैं क्या, इसको बोलते हैं एक्सेस डिमांड और इन्फ्लेशनरी गैप। एक्सेस डिमांड या इन्फ्लेशनरी गैप। तो तुमको डायग्राम तो समझ में आ गया, मतलब फुल एम्प्लॉयमेंट के लेवल पर मेरी डिमांड ए डी जीरो से ए डी वन हो गई, तो जो बीच का डिफरेंस है उसको एक्सेस डिमांड कहा जाता है। ये तो बात समझ में आ गई। अब इसकी मीनिंग देख लेते हैं जो हमने लिख के रखी है। The amount by which actual aggregate demand exceeds the aggregate output corresponding to full employment level, इसको हम लोग बोलते हैं एग्रीगेट डिमांड। बात समझ में आई। लेकिन लॉजिक ये समझना है कि एग्री एक्सेस डिमांड क्यों होती है, ये एक्सेस डिमांड की सिचुएशन आ क्यों रही है। मैं बार बार एग्रीगेट डिमांड बोल रहा था, माफी चाहता हूँ। ये एक्सेस डिमांड की सिचुएशन आती क्यों है? एक्सेस डिमांड मतलब इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन आता ही क्यों है? क्योंकि लोगों की परचेजिंग पावर बहुत ज्यादा है, लोगों के पास इनकम बहुत ज्यादा है, इसकी वजह से लोग ज्यादा डिमांड कर रहे हैं। पहले डिमांड क्या कर रहे थे? एडी जीरो, अब डिमांड करने लगे एडी वन, मतलब डिमांड एक्सीड कर गई। ये जो एक्सीड की है इसी को बोलते हैं एक्सेस डिमांड। और इसके कॉजेज पढ़ेंगे और इसको करेक्ट कैसे करेंगे ये पढ़ेंगे तो हमारा टॉपिक खत्म हो जाएगा। लेकिन एक चीज जरा और देख लेते हैं, ये इन्फ्लेशनरी गैप कैसे निकाला जा सकता है। अगर मुझसे कोई पूछ ले कि बॉस एक्सेस डिमांड या इन्फ्लेशनरी गैप आप कैलकुलेट कैसे करोगे? तो मैं ये बोलूं A Y one, A Y one इस पूरे में से ई वाई वन घटा दूं तो क्या निकल कर आएगा? ए ई। क्या निकल कर आएगा? ए ई। कैसे निकाला हम लोगों ने? इस टोटल में से ये निकाल दिया तो बचेगा क्या? ए ई, और यही क्या हो जाएगा आपकी एक्सेस डिमांड। क्लियर है कि नहीं क्लियर? पेपर में ये कैलकुलेट करके दिखा जरूर देना ताकि टीचर भी खुश हो जाए और आपको नंबर भी पूरे मिल सकें। क्या बात समझ में आ रही तुमको? अब हम पढ़ने जा रहे हैं इसका ऑपोजिट टॉपिक, डेफिशिएंट डिमांड क्या होता है, फिर इसके कॉजेस, फिर इसके करेक्शन के ऊपर आ रहे होंगे, फिर चैप्टर हमारा खत्म हो रहा होगा। क्या यहां तक बात समझ में आ गई है? इसका आंसर एग्जैक्टली लिखना कैसे मैंने नोट्स में आप लोग को दे रखा है, जाकर आप देख सकते हो। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और अगले टॉपिक पर आ रहे हैं जो कि है हमारा डेफिशिएंट डिमांड। और before we begin to this particular topic, theory से पहले आएगा डायग्राम, तो डायग्राम बनाते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। चलो भैया चलो डायग्राम बनाते हैं, कॉपी पेन निकाल लो, मेरे साथ साथ आपको डायग्राम बनाना है। ये है एक्स एक्सिस, ये है ओरिजिन और ये है वाई एक्सिस। यहां पर आ रही है इनकम और यहां पर आएगी desired aggregate expenditure, desired aggregate expenditure. अब चलो बना के दिखाते हैं आपको लाइन। ये वाली है मेरी इनकम की लाइन और मेरी ये है एग्रीगेट डिमांड एडी जीरो, मतलब एक्चुअल एग्रीगेट डिमांड मेरी ये थी। अब मेरी डिमांड फ्लक्चुएट होकर कम हो गई है बेटा, मेरी डिमांड कम हो गई है। अब मेरी डिमांड एडी जीरो से नीचे आकर एडी वन हो गई। निकालेंगे कैसे, कैलकुलेट कैसे किया जाए, आओ जरा देखते हैं। सबसे पहले मेरा ये इक्विलिब्रियम लेवल हुआ करता था, ठीक है ना भैया। ये मैंने दूसरा पॉइंट लग दिया ए, ये क्या हो गया है, ये हो गया डेफिशिएंट डिमांड या डिफ्लेशनरी गैप। और ये मेरा क्या था, फुल एम्प्लॉयमेंट। मतलब इस सिचुएशन पर एडी और एएस, एडी और इनकम बराबर हुआ करते थे, इकोनॉमी फुल इक्विलिब्रियम में चल रही थी, कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं आई। फिर हमारा क्या हुआ, डिमांड कम हो गई करस्पॉन्डिंग टू फुल एम्प्लॉयमेंट। अब डिमांड एडी जीरो से एडी वन पर आ गई है। इतने का जो बीच का डिफरेंस है इसको क्या बोलेंगे, डेफिशिएंट डिमांड या डिफ्लेशनरी गैप। कोई दिक्कत वाली बात तो नहीं है। आपकी किताब में अगला इक्विलिब्रियम भी दिखा दिया है, जरूरत नहीं है इसकी दिखाने की, लेकिन चाहो तो दिखा सकते हो और इसको ई डैश ले लो।
जरूरत नहीं है, अगर नहीं दिखाओगे तो भी चल जाएगा, लेकिन बुक में दिखाया हुआ तो इसलिए मैंने लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं। अब आगे बढ़ते हैं, इसका डिफ्लेशनरी गैप भी कैलकुलेट कर लेते हैं कि अगर हमें डिफ्लेशनरी गैप और डेफिशिएंट डिमांड कैलकुलेट करनी हो तो हम कैसे कैलकुलेट करेंगे। हमने क्या किया, E Y one minus A Y one से क्या आ जाएगा, ई ए। डेफिशिएंट डिमांड क्या हो गई, ई ए। ये कैलकुलेट करके जरूर दिखा देना पेपर में, एल्स प्रॉब्लमेटिक होता है when it comes to correction of the answers. Clear है, यहां तक बात समझ में आ गई। इसकी थ्योरी भी देख लेते हैं बॉस, है क्या थ्योरी में क्या बोल रहा है। The amount by which actual aggregate demand falls short of aggregate output corresponding to full employment level in the economy is known as deficient demand. क्या तुमको बात समझ में आ गई है जो हमने बताया डायग्राम के थ्रू? अब, अब दिमाग में एक कंफ्यूजन तो आता ही है कि सर इसका रीजन क्या है। डेफिशिएंट डिमांड मतलब क्या है, लोगों के पास पैसा ही नहीं है खर्च करने के लिए। एक्सेस डिमांड मतलब लोगों के पास बहुत पैसा है कंज्यूम करने के लिए। तो इस सिचुएशन के कॉजेस क्या हैं, इसको करेक्ट कैसे करेंगे, आइए उस टॉपिक पर बढ़ने जा रहे हैं। सबसे पहले टॉपिक पर आ रहे हैं कि एक्सेस डिमांड के कॉजेस क्या हैं। पेपर के लिहाज से बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, जरूर मार्क करके लिख लो। और हो सकता है आपके अभी तक किसी पेपर में आ भी चुका हो, ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है। सबसे पहला, increase in household consumption expenditure. Household जैसे हम लोग होते हैं ना, हम लोगों ने खर्चा करना ज्यादा शुरू कर दिया है, हम कंज्यूम ज्यादा कर रहे हैं। और हम कंज्यूम ज्यादा क्यों कर रहे होंगे? क्योंकि मेरी कहीं ना कहीं से इनकम बढ़ गई होगी। तो पहला रीजन फॉर एक्सेस डिमांड क्या है? Increase in household consumption expenditure. दूसरा क्या है? Increase in private expenditure. Private expenditure का मतलब क्या है? लोगों ने इन्वेस्टमेंट करना शुरू कर दिया है, ठीक है, प्राइवेट सेक्टर ने पैसा खर्च करना शुरू कर दिया, जिससे लोगों को बहुत ज्यादा एम्प्लॉयमेंट मिल रहा है, लोगों की इनकम बढ़ रही है, इसके वजह से भी एक्सेस डिमांड है। तीसरा, इंक्रीज इन गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर। अब गवर्नमेंट अपने प्रोजेक्ट्स लेकर आ रही है, बहुत बड़े-बड़े प्रोजेक्ट्स लेकर आ रही है, गवर्नमेंट भी खर्चा कर रही है। अब जब गवर्नमेंट खर्चा करेगी तो लोगों की सैलरी बढ़ेगी, लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगा, जिसकी वजह से भी कंजम्पशन बढ़ेगा, एग्रीगेट डिमांड बढ़ जाएगी। जैसे मान लेते हैं हमारे लखनऊ में क्या हो रहा है, अभी हमारे यहाँ इन्वेस्टर समिट हुआ और मान लेते हैं गवर्नमेंट ने रोड्स और ब्रिजेस और फ्लाईओवर्स बनाना शुरू कर दिए। इससे क्या हो गया? इससे जो उसके मटेरियल सप्लायर थे उनको रोजगार मिला, जो लेबर्स थे उनको रोजगार मिला, जो सिविल इंजीनियर्स थे उनको रोजगार मिला। मतलब इसकी वजह से लोगों के पास पैसा बढ़ना शुरू हो गया, जिसकी वजह से लोग ज्यादा कंज्यूम करने लगे और एक्सेस डिमांड बढ़ने लगी। ठीक है, बात समझ में आई? डिमांड बढ़ने लगी, जिसकी वजह से एक्सेस डिमांड की प्रॉब्लम अराइज हुई। तीसरा, increase in export. Increase in export का मतलब क्या हुआ? जैसे ही हमने सामान बाहर विदेशों में बेचना शुरू किया, मेरे पास पैसे आने लगे, मेरे पास पैसे आने लगे, मैंने कंजम्पशन करना शुरू कर दिया। मैं जब कंज्यूम करूंगा मेरी डिमांड बढ़ेगी और सिचुएशन एक्सेस डिमांड की आ जाएगी।
तीसरा, increase in money supply. Money supply का मतलब क्या है? मार्केट में पैसों का फ्लो बढ़ गया है, ज्यादा करेंसी है मार्केट के अंदर, इजीली लोन मिल जा रहा है। बात समझ रहे हो? पैसा की अवेलेबिलिटी बहुत ज्यादा है, तो जब मनी सप्लाई ज्यादा होगी इकोनॉमी के अंदर तो लोगों के पास पैसा ज्यादा पहुंचेगा, पैसा ज्यादा पहुंचेगा तो लोग डिमांड ज्यादा करेंगे। इसके सारे ऑपोजिट्स अगर मैं यहां लिख दूं तो वो कॉजेस हो जाएंगे डेफिशिएंट डिमांड के। आप जैसे मैंने लिखे नहीं है क्योंकि मैं चाहता था तुम नोट्स बनाओ और अपने आप लिखो, बट होंगे क्या? जैसे यहां increase in house hold expenditure है तो यहां क्या हो जाएगा? Decrease in household expenditure. Similarly, decrease in private investment, decrease in government expenditure, decrease in exports और decrease in money supply. उसका एकदम ऑपोजिट कॉजेज हो जाएंगे डेफिशिएंट डिमांड के। डेफिशिएंट डिमांड समझ रहे हो ना क्या होता है? डेफिशिएंट डिमांड का सीधा सा मतलब क्या है? लोगों के पास पैसा नहीं है, पैसा नहीं है इसलिए वो डिमांड नहीं कर रहे हैं, डिमांड नहीं कर रहे हैं इसकी वजह से डेफिशिएंट डिमांड है। सिंपल सा लॉजिक भैया। बढ़े आगे, अगले टॉपिक पे तरफ बढ़ते हैं। ये topic measures to correct excess and deficient demand है। <coughs> हालांकि exactly same topic money and banking chapter में भी आएगा, तो मनी एंड बैंकिंग में मैं इसको और इन डेप्थ बता रहा हूंगा जिसको यहां पर समझ में नहीं आएगा। हाउएवर मैं कोशिश करूंगा कि मैं सब कुछ आपको यहीं पर सिखा दूं, ठीक है। एक एक ऑप्शन को डिटेल में पढ़ेंगे, डिटेल में पढ़ेंगे। सबसे पहले आते हैं हम एक्सेस डिमांड को कैसे करेक्ट किया जाए। एक्सेस डिमांड को करेक्ट करने के लिए ना सरकार की तरफ से दो पॉलिसी हैं। एक तो फिस्कल पॉलिसी जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्सरसाइज करती है, एक मॉनेटरी पॉलिसी जो आरबीआई एक्सरसाइज करवाता है, ठीक है ना। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया क्या कहती है कि लोगों के पास पैसा ज्यादा है, ज्यादा है इसलिए ज्यादा डिमांड कर रहे हैं, किसी तरह से उनके पास से पैसा कम करो। तो गवर्नमेंट ने क्या करना शुरू किया? गवर्नमेंट ने टैक्सेस बढ़ा दिए। अगर टैक्स बढ़ा देंगे तो लोगों के पास पैसा कम बचेगा, कम बचेगा तो कम कंजम्पशन होगा, जिससे डिमांड हमारी रिड्यूस हो सकती है। आगे बढ़ते हैं, रिडक्शन इन पब्लिक एक्सपेंडिचर। अब पब्लिक एक्सपेंडिचर मतलब गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट्स, गवर्नमेंट के बहुत सारे प्रोजेक्ट्स चल रहे थे, डैम बना रहे थे, रोड्स बनाए थे, फ्लाईओवर्स बन रहे थे। तो गवर्नमेंट ने क्या किया कि भैया मैं पैसा खर्च कर रही हूं इसलिए लोगों को पैसा मिल रहा है, जिसकी वजह से लोग ज्यादा डिमांड कर रहे हैं। ऐसा करते हैं पब्लिक एक्सपेंडिचर को कम कर दिया जाए। जब सरकार कम पैसा खर्च करेगी तो लोगों के पास कम पैसा पहुंचेगा, जब कम पैसा पहुंचेगा तो डिमांड ऑटोमेटिकली कम हो जाएगी। समझ में आ गई ये भी बात। तीसरा, increase in public borrowing. Public borrowing का मतलब क्या है? सरकार क्या कर रही है, ये सरकार है मान लेते हैं, सरकार गवर्नमेंट, गवर्नमेंट ने क्या किया, लोगों से पैसा उधार मांगना शुरू कर दिया। ये जनरल पब्लिक थी, जनरल पब्लिक से बोला मुझे पैसा दे दो, मुझे पैसा दे दो। अभी जैसे थोड़े दिन पहले ही, ए, वो क्या कहते हैं, एनएचएआई के बॉन्ड्स आए हैं मार्केट में, तो वो एक परफेक्ट एग्जांपल है पब्लिक बोरोइंग का। तो गवर्नमेंट ने बोला कि यार तुम मेरे पास पैसा अगर जमा कर दोगे मैं तुमको एक सर्टेन रेट ऑफ इंटरेस्ट दूँगा। तो लोगों ने बोला अच्छा इन्वेस्टमेंट हो रही है, लो पैसा सरकार को दे रहे हैं, सेफ है। तो पब्लिक बोरोइंग बढ़ा दी। जब पब्लिक बोरोइंग बढ़ा देंगे, लोग अपना पैसा सरकार को दे देंगे फॉर इन्वेस्टमेंट पर्पस, तो लोगों के पास पैसा कम बचेगा खर्च करने के लिए। जब लोगों के पास पैसा कम बचेगा खर्च करने के लिए तो एक्सेस डिमांड की सिचुएशन सही हो जाएगी। समझ में आया पब्लिक बोरोइंग का क्या रोल है? फिर आते हैं reducing deficit financing. Deficit financing का मतलब होता है प्रिंटिंग ऑफ न्यू करेंसी। अब नई करेंसी नहीं छापनी है, नई करेंसी कम छापेंगे तो मनी सप्लाई कम हो जाएगा, एक्सेस डिमांड सही हो जाएगा। अब इसी का ऑपोजिट आएगा डेफिशिएंट डिमांड के अंदर, वहाँ पर क्या हो जाएगा? Reduce in taxes, increase in public expenditure, decrease in public borrowing, increase in deficit financing. बात समझ में आ रही है क्यों? क्योंकि वहाँ पर पैसा ज्यादा प्रोवाइड करना पड़ेगा गवर्नमेंट को। ठीक, समझ में आ गया सभी लोगों को। आगे बढ़े, अगले टॉपिक की तरफ आते हैं। इसमें ये तो थी फिस्कल पॉलिसी, मैंने एक्सेस डिमांड और डेफिशिएंट डिमांड के दोनों के पर्सपेक्टिव पर आपको बता दी है। अब बात करते हैं monetary policy, exactly money and banking के चैप्टर में आने वाला है ये टॉपिक, ठीक है, लेकिन फिर भी समझना है क्या है। इंक्रीज इन बैंक रेट, ये बैंक रेट क्या होता है, क्या होता है मैं तुमको छोटा सा एग्जांपल दिखाऊं। मान लेते हैं बेटा ये है आरबीआई और ये है ना छोटे छोटे कमर्शियल बैंक्स, जैसे ये SBI, PNB, Union Bank of India, HDFC, बहुत सारे बैंक्स, ठीक है ना। तो आरबीआई ने क्या किया कि बैंक रेट बढ़ा दिए। बैंक रेट बढ़ा दिए का मतलब क्या है, आरबीआई ने बोला कि हम एसबीआई तुमको महँगे रेट से लोन देंगे। जब हम तुमको महँगे रेट से लोन देंगे तुम जनरल पब्लिक को महँगे रेट से लोन दोगे। जब तुम महँगे रेट से लोन दोगे जनरल पब्लिक को तो लोग लोन कम लेंगे। जब लोग लोन कम लेंगे तो डिमांड कम होना शुरू हो जाएगी। तो बैंक रेट का इंपैक्ट समझ में आ रहा है। अच्छा, डेफिशिएंट डिमांड में क्या हो जाएगा, इसका उल्टा, डिक्रीज इन बैंक रेट, ताकि लोन सस्ते हो जाए। बात समझ में आ रही है। दूसरा क्या है, सेल ऑफ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज। अब ये गवर्नमेंट सिक्योरिटीज क्या होती है समझना, इसका परफेक्ट एग्जांपल है किसान विकास पत्र, ठीक है, एक, एक तरह का बॉन्ड होते हैं। अब क्या होती है ना, जो ये गवर्नमेंट है ना, गवर्नमेंट क्या करती है, इसके पास कुछ बॉन्ड्स होते हैं। बॉन्ड्स मतलब इन्वेस्टमेंट बॉन्ड्स। अब ये अपने इन्वेस्टमेंट बॉन्ड्स बेचती है जनरल पब्लिक को और कमर्शियल बैंक को।
कहती है ये बॉन्ड खरीद लो, कुछ रेट ऑफ इंटरेस्ट में आपको मैं पैसा दे दूंगा, मतलब एक लाख रुपए जमा करो, साल के एंड में दस परसेंट का रिटर्न लेकर चले जाओ। तो गवर्नमेंट क्या किया, अपनी सिक्योरिटी सेल करना शुरू किया। जब अपनी सिक्योरिटी सेल करना शुरू किया, लोगों का पैसा उठकर किसके पास चला गया, गवर्नमेंट के पास। जब लोगों के पास पैसा कम हो जाएगा तो इन्फ्लेशन या एक्सेस डिमांड तो सही हो जाना है। बात समझ में आ रही है? इसका उल्टा किस पर होगा, इसका एकदम ऑपोजिट किसमें होगा, डेफिशिएंट डिमांड में। वहां पे क्या हो जाएगा, परचेज ऑफ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज। ठीक, आगे बढ़ते, इंक्रीज इन सीआरआर। अब ये सीआरआर क्या होता है जरा ये समझ लेते हैं। सीआरआर क्या होता है पता है आपको क्या होता है? ये है जैसे आरबीआई, आरबीआई सारे कमर्शियल बैंक से बोलती है कि तुम्हें, जैसे इस वाले बैंक के अंदर ना सौ करोड़ का डिपॉजिट है, इसके अंदर पचास करोड़ का डिपॉजिट है, इसके अंदर दस करोड़ का डिपॉजिट है। लोग आते हैं ना, डिपॉजिट मतलब लोगों ने अपना पैसा इन बैंकों में जमा कर रखा है। तो आरबीआई कहती है अपने डिपॉजिट का कुछ परसेंट हिस्सा तुम्हें आरबीआई के पास एज अ सिक्योरिटी रखना पड़ता है। उसी चीज को बोलते हैं सीआरआर, कैश रिजर्व रेशियो। मतलब हर कमर्शियल बैंक को अपने डिपॉजिट का सर्टेन रेट का पैसा आरबीआई के पास एज अ सिक्योरिटी रखना पड़ता है। इन्फ्लेशन आया, एक्सेस डिमांड आया, तो ये सीआरआर को बढ़ा दिया जाता है। बढ़ा देने का इंपैक्ट क्या होगा, अब ज्यादा पैसा एज अ सिक्योरिटी रखना पड़ेगा आरबीआई के पास, बैंकों के पास कम पैसा बचेगा लोन देने के लिए, इसलिए लोगों की परचेजिंग पावर रिड्यूस हो जाएगी। क्या ये बात समझ में आए? इसका ऑपोजिट होता है डेफिशिएंट डिमांड के अंदर। तो अब तुम जाकर मुझे बताना यहां तक कोई दिक्कत आई आपको। और अब आते हैं फिस्कल पॉलिसी, मॉनेटरी पॉलिसी के भी बियॉन्ड कुछ चीज होती है, उसको डिस्कस कर लेते हैं। वो क्या है? मैं, मैं बोल रहा हूं मेरी इकोनॉमी में एक्सेस डिमांड है, जितनी डिमांड है उतनी सप्लाई हो ही नहीं पा रही है। तो दिमाग में ये चीज नहीं आती, अबे सप्लाई बढ़ा दो ना यार। सप्लाई कैसे बढ़ा दें? या तो प्रोडक्शन बढ़ा दें, आउटपुट बढ़ा दें। अपनी जो हमारी, अ, मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज हैं उनसे बोले भैया आउटपुट बढ़ाओ, लोग ज्यादा डिमांड कर रहे हैं, ज्यादा प्रोडक्शन करो, या तो ये कर लो, या अगर हमारी इंडस्ट्री प्रोड्यूस नहीं कर पा रही है तो विदेश से सामान मंगा लो, इंपोर्ट कर लो, इससे भी एक्सेस डिमांड सही हो जाता है। क्लियर? समझ में आ गया है? कोई दिक्कत परेशानी? और सिमिलरली इसका एग्जैक्टली ऑपोजिट डेफिशिएंट डिमांड में अब तुमको लिखना है अपने आप। और यहां तक की दिक्कत, अ, अगर कुछ आती है तो मुझे जरूर बताइएगा। डेफिशिएंट डिमांड में एक और अच्छा पॉइंट है जिसे बोलते हैं हम लोग एक्सपोर्ट प्रमोशन। एक्सपोर्ट प्रमोशन का मतलब क्या है? वैसी इंडस्ट्री सेटअप करो जो ज्यादा से ज्यादा सामान एक्सपोर्ट करें ताकि पैसा आए, पैसा आए तो डेफिशिएंट डिमांड सही हो सके। तो चैप्टर मेरी तरफ से खत्म है, नोट्स मैंने आपको प्रोवाइड कर दिए हैं, डिस्क्रिप्शन में जाना है, एक WhatsApp चैनल की लिंक है, लगे तो वो ज्वाइन कर लो जिसमें मैं आपको रेगुलर अपडेट्स देता रहूंगा। साथ में आप जाकर ऐप डाउनलोड करें और फ्री study material सेक्शन का पूरा पूरा फायदा उठा दें। 15 नवंबर को कुछ अनाउंस होने वाला है, सो वेट करें उसके लिए। मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then keep smiling and keep learning. यहां तक खत्म हो गया चैप्टर नंबर 12। अब वीडियो आ रहे होंगे मनी और बैंकिंग चैप्टर के। Bye bye.